तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने windows 7 computer में ऑटोमेटिकली शटडाउन का टाइमर कैसे लगा सकते हैं। मतलब कि अगर आप कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं लेकिन अगर काम के सिलसिले में कहीं बाहर जाना पड़ता है तो आपका कंप्यूटर पूरा दिन ऑन ही रहता है। लेकिन क्या होगा अगर हम उसमें टाइम सेट कर दें कि एक घंटे बाद हमारा कंप्यूटर शटडाउन हो जाए ऑटोमेटिकली, तो क्या होगा। तो आज की वीडियो में यही बताऊँगा कि आप अपने कंप्यूटर में शटडाउन का टाइमर कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलो यार इसके लिए चलते हैं हम अपने कंप्यूटर डिस्प्ले पर, वहीं से सब कुछ डिटेल में बता देता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हैं हम कंप्यूटर के डिस्प्ले पे आ चुके हैं और अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने कंप्यूटर सिस्टम में auto shutdown को कैसे इनेबल करना है, जिससे हमारा जो कंप्यूटर है वो जब हम काम ना करें तो वो ऑटोमेटिकली शटडाउन हो जाए, हमें शटडाउन ना करना पड़े, या फिर हम शटडाउन करना भूल जाएं तो वो ऑटोमेटिकली शटडाउन हो जाए। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने डेस्कटॉप पे राइट साइड क्लिक करना है। तो उसमें जो कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे तो उनमें ध्यान से देखना। सबसे पहले हम राइट क्लिक करेंगे। तो चलिए आपको भी राइट क्लिक करना है अपने डेस्कटॉप पे और यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे न्यू पे माउस थोड़ी देर रखना है तो ऐसे ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे न्यू पे माउस रखिए एंड यहाँ पे शॉर्टकट का ऑप्शन आ जाएगा, तो सिंपली शॉर्टकट पे क्लिक कीजिए तो एक फ़ोल्डर क्रिएट हो जाएगा। तो अभी के टाइम पे ऐसा फोल्डर यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे एक कमांड आपको टाइप करनी है, मतलब कि कुछ टाइप करना है, जो कुछ भी टाइप करना है वो आप देख लीजिए। मैं फटाफट से पहले टाइप कर देता हूँ। मैंने टाइप किया है शटडाउन माइनस टी माइनस और उसके बाद जितने घंटे बाद आप शटडाउन करना चाहते हैं, auto shutdown लगाना चाहते हैं, उतने सेकंड सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं तो मैंने छत्तीस सौ डाल दिया है। मतलब कि अब जो है ये एक घंटे बाद जो है ऑटोमेटिकली शटडाउन हो जाएगा। अगर दो घंटे का लगाते हैं तो छत्तीस सौ प्लस छत्तीस सौ कर दीजिए, जितना भी टोटल सेकंड निकलेगा तो उतना आप यहाँ पे सेकंड वगैरह डाल दीजिएगा और यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिएगा और यहाँ पे ये जो शटडाउन है तो इस पर क्लिक कर दीजिए, यानी कि ओके पे क्लिक कर दीजिए। तो अभी के टाइम पे हमारे जो टाइमर लग चुका है कि इतने घंटे बाद जो है एक घंटे बाद यहाँ पे ये auto shutdown हो जाएगा, क्योंकि एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। अगर आप दस पंद्रह मिनट का लगाते हैं तो दस पंद्रह मिनट में जो सेकंड बनेंगे उनको जो है सेट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे अगर इसको आपको फोल्डर चेंज करना है इसका, तो सिंपली इसी पे राइट क्लिक करना है। मान लीजिए इस, इस पे राइट क्लिक करना है फोल्डर चेंज करने के लिए, एंड यहाँ पे सबसे लास्ट में आपको मिल जाएगा प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन, तो सिंपली आपको प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक कर देने के बाद चेंज आइकन का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली आपको चेंज आइकन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने ओके का ऑप्शन आएगा तो ओके कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे बहुत सारे आइकन्स मिल जाएंगे, जो भी आइकन आप रखना चाहते हैं वो रख लीजिए।
जैसे कि मैं इस आइकन को रखना चाहता हूँ इस फोल्डर पे, तो मैंने इस पर क्लिक किया एंड यहाँ पे मैं ओके पे जैसे ही क्लिक करूँगा और अप्लाई कर दूँगा तो ये आइकन जो है हमारे जो शॉर्टकट बना हुआ शटडाउन का उस पर लग जाएगा। ओके किया एंड ओके, तो ये देखो अभी जो शटडाउन का जो हमारा शॉर्टकट है उस पर कुछ इस प्रकार से आइकन हमारा सेट हो चुका है। अब मान लीजिए कि आपको auto shutdown को हटाना है तो वो कैसे हटाएंगे वो भी साथ में मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो जैसे अगर auto shutdown को अगर आपको हटाना है तो भी हटा सकते हैं। सबसे पहले इस पर राइट क्लिक अगर करेंगे तो यहाँ से नहीं हटेगा, ये ओपन हो जाएगा यानी कि ऑन हो जाएगा, यहाँ से नहीं हटेगा auto shutdown. अगर आपको हटाना है तो हटाने के लिए सिंपली करना क्या है, आपको अपने कीबोर्ड से विंडो प्लस आर बटन दबाना है तो रन कमांड इसकी ओपन हो जाएगी। तो इसको ऑफ करने के लिए आप अपने कीबोर्ड में ध्यान दीजिएगा, जो विंडो का बटन होता है ना, मतलब कि जो विंडो का बटन होता है, इतना तो आप समझ गए होंगे ना। तो विंडो बटन दबाएंगे प्लस उसके साथ में विंडो बटन दबा के रखेंगे, उसके साथ में आर दबा देंगे। जैसे ही आर दबा देंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पे आपको एक कमांड टाइप करनी है, शटडाउन माइनस ए, स्पेस लगाते रहना, शटडाउन माइनस ए, उसके बाद में इतना ही टाइप कर देना इस कमांड के अंदर। ये देख लीजिए यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया इतना, और इतना टाइप कर देने के बाद में ओके पे क्लिक कर देना। जैसे ओके पे क्लिक करोगे तो आपके कंप्यूटर में जो auto shutdown का जो सिस्टम लगा हुआ था वो यहाँ पे टर्न ऑफ हो जाएगा, यानी कि अब आपका कंप्यूटर जो है ऑटोमेटिकली शटडाउन नहीं होगा। जब आप उसको मैनुअली शटडाउन करोगे तभी ये शटडाउन होगा, ऐसे नहीं होगा। तो आई होप ये जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, है ना। अगर इस फोल्डर को आप डिलीट करना चाहें यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं, फ़िलहाल अब इसका काम नहीं है। अगर आपको फिर से इसको चालू करना है तो फिर से वही तरीका है, इस पे, इस पे ओपन कर, ओपन पे क्लिक कर देंगे तो ये रन हो जाएगा, यानी कि auto shutdown हमारा लग जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ तो जितना सेकंड वगैरह मैंने सही किया, मतलब डाला हुआ था वो यहाँ पे सक्सेसफुली सेट हो जाएगा, यानी कि छत्तीस सौ सेकंड पड़ा हुआ था इस पर, तो एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं, तो उसी हिसाब से एक घंटे बाद जो है ये ऑटोमेटिकली शटडाउन हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर हो या फिर लैपटॉप हो, आप उसमें जो auto shutdown लगाना चाहते हैं, मतलब कि काम करते हैं आप उसमें कंप्यूटर पे, तो बेसिकली कई बार ऐसा होता है कि हम अपने कंप्यूटर को शटडाउन करना भूल जाते हैं, तो इसी वजह से हमें उस कंप्यूटर को शटडाउन नहीं कर, मतलब भूल जाते हैं, तो ये ऑटोमेटिकली जो है आपके कंप्यूटर सिस्टम को शटडाउन कर देगा। तो आई होप वीडियो आपको समझ में आ गया होगा।